हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एकदम से आसान, बहुत ही टेस्टी रेसिपी जिसे बनाना बहुत आसान है, खाने में बहुत टेस्टी है। ये बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को पसंद आएगा। तो आपने अगर इससे पहले नहीं ट्राई किया तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं और इसे बिना चीनी और गुड़ के बना करके तैयार करेंगे, जो कि एकदम से हेल्दी होगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे कि यहाँ पर एक मिक्सी जार ले ली है और इसमें मैं डाल रही हूँ आठ से दस यहाँ पर ये बादाम है जिसको मैंने रात में पानी में भिगो दी थी और इसका जो छिलका है हटा लेंगे। पाँच से छः इसमें काजू डाल देंगे और ये यहाँ पर मैंने एक चम्मच ले ली है पॉपी सीड्स जो कि खसखस बोलते हैं, तो इसको भी मैंने पानी में भिगो दी थी, ये भी अच्छे से फूल चुका है, तो इसको भी इसमें हमें डाल देना है। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, देखने में ये छोटा होता है बट बहुत ही ज़्यादा ये हेल्दी होता है। और इसमें दूध डाल करके इसको अच्छे से पीस लेंगे, ज़्यादा दूध नहीं डालेंगे नहीं तो ये अच्छे से पीसेगा नहीं। इसके बाद जो है यहाँ पर कढ़ाई में क्या करेंगे, एक चम्मच घी डालेंगे और इसमें डाल देंगे लगभग डेढ़ कप के करीब इसमें मखाने डाल देंगे। और मखाने को क्या करना है कि इस तरह से धीमी धीमी आंच पे हमें इसको घी में अच्छे से भून लेना है, जिससे कि एकदम से बढ़िया से इसमें से खुशबू भी आने लगे और ये जो मखाने हैं अच्छे से क्रिस्पी हो जाएं। तो इस तरह से हमें भून करके तैयार कर लेना है। तो ये लगभग चार से पाँच मिनट में आसानी से ये भून जाते हैं, क्रिस्पी हो जाते हैं। तो इसको हाथों से दबा करके देखेंगे तो एकदम से अच्छे से ये जब क्रिस्पी हो गया है तो इसको इस तरह से हमें निकाल लेना है। अब इसी कढ़ाई में क्या करेंगे, दो बड़े चम्मच डाल देंगे घी। घी गर्म होने पर इसमें डाल देना है हमें यहाँ पर आधे कप मैंने ले ली है गेहूं का दलिया, जिसे ब्रोकन व्हीट भी बोलते हैं, और ये सूजी से थोड़ा सा मोटा होता है। तो इस तरह से क्या करना है कि घी में अच्छे से इसको हमें भून लेना है। जैसे ही इसको भूनेंगे इसमें से बहुत ही बढ़िया सा देख सकते हैं ये लावा जैसा हो जाता है, एकदम छोटे-छोटे दाने हो जाते हैं। जो अभी हमने पॉपी सीड जैसे भिगो करके रखी थी वैसे ही ये हो जाता है। तो इस तरह से धीमी धीमी आंच पे क्या करना है, अच्छे से इसको बढ़िया सा कलर आने तक भून लेना है। इसके बाद जो है इसमें डाल देना है चार से पाँच कप इसमें डाल देंगे दूध। तो ये उबला हुआ दूध है, मैं इसमें डाल रही हूँ। और दूध डाल करके क्या करना है कि इसको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है और इसको तेज़ आंच कर देंगे। और क्या करेंगे कि इसको अच्छे से हमें पकाना है। तो थोड़ा सा इसमें डाल देंगे दालचीनी का टुकड़ा, इससे बहुत ही बढ़िया से इसमें खुशबू आ जाता है और टेस्ट भी बढ़ जाता है। चार से पाँच इसमें लौंग डाल देंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस चार या पाँच ही डालेंगे। इसके बाद जो है इसमें डाल देंगे इलायची का पाउडर। डाल करके इसको क्या करेंगे कि अच्छे से बढ़िया से इसको हमें पकाना है।
जिससे कि जो हमने इसमें जो दलिया है इसको अच्छे से हमें दूध में पका लेना है। थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन क्या करें कि इसको इस तरह से मिलाते हुए हमें अच्छे से पका लेना है और जो साइड साइड में दूध लग रहा है इसको इस तरह से हमें छुड़ाते जाना है। तो इस तरह से देख सकते हैं कितना बढ़िया सा उबाल आ रहा है, बहुत ही अच्छे से ये पक रहा है। तो लगभग इसको 15 से 20 मिनट लग जाते हैं पकने में। तो हाथों से इसको चेक कर लें कि अच्छे से पका है कि नहीं। तो एक दाना लेकर के हाथों से जब दबाएंगे अच्छे से वो दब रहा है, यानी कि वो पक चुका है। तो इस तरह से हमें अच्छे से मिला मिला करके अच्छे से इसको हमें पका करके तैयार कर लेना है। अब यहाँ पर मीठा के लिए क्या करेंगे कि डाल देंगे मिश्री। तो यहाँ पर मैं मिश्री डाल रही हूँ, मीठा अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मिश्री के जगह पे आप चाहें तो चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें डाल देना है। इसके बाद जो हमने इसको पीस करके रखी हुई है काजू और बादाम को, इसको भी इसमें डाल देना है हमें और बढ़िया से इसको पका लेना है। इससे बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है, सच में बहुत टेस्टी बन करके तैयार होता है। तो इस तरह से क्या करना है कि अच्छे से हमें गाढ़ा होने तक इसको जो है पका करके तैयार कर लेना है। तो धीरे धीरे इस तरह से मिलाते रहेंगे, इसको छोड़ेंगे नहीं और मिला करके अच्छे से इसको हमें पकाते रहना है। तो इस तरह से अब क्या करना है कि देख सकते हैं गाढ़ा हो गया है, तो अब इसमें डाल देना है हमें मखाने जो हमने रोस्ट करके रखी हुई है, तो इस मखाने को हमें डाल देना है। तो सारा मखाने इसमें डाल देंगे और इसको जो है अब ज़्यादा हमें पकाना नहीं है, नहीं तो ज़्यादा देर तक पकाएंगे तो ये जो मखाना है एकदम से छोटे-छोटे हो जाता है, गल जाता है। तो इसलिए क्या करना है कि यहाँ पर इसको मिक्स करेंगे और इसके बाद जो है यहाँ पर स्टोव को हमें बंद कर देना है। तो गेहूं का दलिया जो हमने इसमें डाली है वो अच्छे से पकना चाहिए, तभी यहाँ पर इस मखाने को हमें डालना है। तो अब इस यहाँ पर स्टोव बंद कर देंगे। इसके बाद जो है इसको क्या करना है कि हमें किसी बर्तन में निकाल लेना है। तो देख सकते हैं कितना बढ़िया एकदम से टेस्टी सा ये गेहूं का दलिया से हमने खीर बना करके तैयार की है, जो कि एकदम से हेल्दी बन करके तैयार हुआ है। गेहूं का जो दलिया होता है बहुत ही हेल्दी होता है खाने में, तो इसे बच्चे बड़े सभी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, फिर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.